Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डिबल नियूज देख सकते हो, debate over Hanuman's birthplace, करनाटका says plans on to develop Anjanadiri Hill, तो जैसे कि आपको पता होगा कि हनुमान जी को अंजनिक पुत्र भी कहा जाता है, तो ये Anjanadiri Hill वहीं से आया है, तो actually क्या है कि ये जो पूरा debate है, वो basically करनाटका और आंधर परदेश के बीच में आपको देखने को म करनाटका सरकार ने पहला move चला है, और कहा है कि जो हनुमान जी का birthplace है, जैसे कि राम टेंपल बनाया जा रहा है, उसी के basis पर हम बनाएंगे, तो ये पूरा मामला है कि आप वो मैं आपको बताऊंगा, चली आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखेगा, अगर आप UPSC के त्यारी कर रहे हैं, तो आपके पास study IQ के द्वारा जो course दिया जा रहा है, उसके अंदर आप अपनी preparation बहतर तरीके से कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूं कैसे, क्योंकि इसके अंदर पहली बात तो हम live classes आपको दे रहे हैं, 900 plus hours of live classes होंगी, MCQ के माधियम से आपक mains का preparation होगा, crisp notes दिया जा रहा है, current affairs सारे program चला जा रहा है, daily basis पर, और आप सोच के देखिए, यह सब कुछ आपको बहुत ही affordable rates पर, सिर्फ 18,999 में, तो अगर आप इसका फायदा उठाना चाहते हैं, और हमारे morning batch को join करना चाहते हैं, जो कि 11 जुलाई से start हो रहा है, तो जल स जल से जल इसके अंदर enroll कराईए, क्योंकि prices लगतार बढ़ते जाएंगे, code use करिएगा, अंकित live, और इसके लावा अगर आप evening batch भी चाहते हो, तो वो भी आपको मिल जाएगा, तो वो आप हमारे website और app से जाकर ले सकते हो, इसके लावा अगर आप MCQs अटेंट करना चाहत उसको develop करने की सोचे है, मतलब की जो काम होना चाहिए उसको redevelop करने का, उसके लिए order pass कर दिया गया है, basically क्या है करनाटका के अंदर अगर आप नदन वाले side देखोगे, तो यहाँ पर एक district है, कोपल district, और यहीं पर एक hill मिलेगा, right side में आप देख सकते हो इस तरह का, जिसक पर्टिकुलर hill पर, वहीं से यह associated है, और इसलिए जो state tourism minister है आनन सिंग जी, उन्होंने एक blueprint जो है, वो बोला है कि तयार हो गया है, इसके development के लिए हम उसको बड़ा बनाना चाहते हैं, और 100 करोन रुपे इसके लिए set aside कर दिया गया है, ताकि यहाँ पर tourism भी ज्यादा अच अच्छे तरीके से हो सके, और जैसे यह announcement किया गया, वो आपको पता होना चाहिए, कि वो इस समय किया जा रहा है, जब करनाटका और आंधर परदेश के बीच में, अल्रेडी काफी बड़ा टसल देखने को मिल रहा है, यहाँ पर जो करनाटका government है, जैसे मैंने बताया, उन पी, वो भी इसकी के पास, just around 20 km के दूर बताया जाता है, और इसके लावा जो आंधर परदेश है, उनका कहना है कि नहीं, जो अंजनादरी हिल है, वो basically आंधर परदेश के अंदर है, मतलब कि रमायन के अंदर जो अंजनादरी हिल का जिक्र हुआ है, जिस particular जगा का जिक्र हुआ है, वो basically करनाटका वाले हिल की बात नहीं कर रहे है, वो यहाँ पर तिरुपती के पास, जो वहाँ पर 7 हिल है, उसमें से एक particular हिल की बात कहीं जारी है, तो इसकी की वजह से आप कहते हो कि जो आंधर परदेश और करनाटका आप गवर्मेंट के बीश में, अकसर जादरी हिल में, जो आपका करनाटका में मौझूद है, उसको basically एक tourism corridor के माध्यम से राम टेंपल के साथ जोड़ा जाएगा, क्योंकि जब भी राम भगवान जी का जो जिकर आता है, तो हनुमान जी भी अवेसी बात है, उनका भी आता ही है, तो यहाँ पर हनुमान जो टें करता है, मैंने आपको बता है, इसको redevelop करने की बात कही गई है, ग्रैंड स्तर पर, और इसके लावा यहाँ पर मैं आपको यह भी बता दू कि तुंग भध्रा रिवर गुजरती है, तो आपके exam point of view से बहुत important हो जाता है, तुंग भध्रा रिवर basically tributary है Krishna river की, यह आपको जो world heritage site है मैंने आपको बता है, उससे just 20 km ही दूर है, तो इसलिए भी important हो जाता है, और रमायर के अंदर basically आपने सुना होगा जो kingdom की बात कही गई, वनरास, तो वानर basically monkeys को ही कहा जाता है, तो उनका जो पुरा kingdom था, जिसको किशकिंदा कहा जाता था, तो वो हमपी का ही जिक जिकर था, ऐसा यहाँ पर जो जो लोग experts हैं वो मानते हैं, और इसका जो पुरा project की बात कही जा रही है, जो मैंने आपको बताया, इसके अंदर जो road improvement है, वो किया जाएगा, alternative routes बनाए जाएंगे, ताकि आसानी से hill पर पहुँचा जा सके, इसके लावाँ यहाँ पर जो chief minister है करनाटका के, उन्होंने यह कहा है कि हमें 60 एकर land किया उशकता होगी, और इसमें से 58 एकर जो land है, वो private land है, इस समय जो कि farmers के पास है, तो इसको acquire करने के लिए यहाँ पर farmers का consent लेना ज़रूरी है, तो इसी को लेकर जो बोमाई है, जो chief minister है, उन्होंने यहाँ पर order दिया ह कि आप farmer से बात करिये और उनसे consent लेकर, उनको मुआफजा देकर जो land है वो लेने की कोशिश करिये, या फिर एक board है जिसका नाम है करनाटका industrial areas development board, उनके माथम से भी land को लिया जा सकता है, और especially बताया जा रहा है कि chief minister बुमाई वो खुद काफी जादा personal interest ले रहे हैं इसके हुआ था कि जो तिरुमला तिरुपती दिवास्थनम है, basically एक board है, TTD जिसको कहा जाता है, बहुत सारे temples को manage करते हैं, जिसमें जो तिरुपती का main temple है, Venkateshvara temple उसको भी manage किया जाता है, तो इन लोगों ने क्या किया था, एक expert panel बनाया था, जिसके अंदर वेदिक scholars हो गए, आर्केलोजिस्ट हो गए, इसरो साइंटिस्ट हो गए, उनको बोला गया कि आप study करिए और एक report को submit करिए कि exactly actual birthplace कौन सा है हनुमान जी का, और इसलिए आगे चलकर 2021 में अप्रिल के महिने में एक report आता है, और इसके अंदर इनके द्वारा बताया जाता है कि जो आंदर पर birthplace है, वो आंदर परदेश में है, तिरुपती जो hill है, 7 hill है वहाँ पर, वहाँ पर देखने को मिलता है, और इसके जो executive officer भी थे, उनका भी पहले भी ये कहना था कि mythological, astrological और scientific evidence है कि वो अपने claim को support कर सकते हैं, लेकिन जाहिर सी बात है, करनाट का सरकार इसे खुश नहीं थ तो उसमें जो, जो राम जी है, उनके younger brother लक्षमन हो गया है, और हनुमान जी, जो अब वो मिले थे, वो basically यहीं पर मिले थे, अंजयनादरी हिल से मिले थे, और इसलिए ये करनाट का के अंदर ही संभाव है, और ये जो हिल है basically हनुमान temple मैंने आपको बताया, ये basically जिस तरह कि वहाँ पर सबूत मिलते हैं, जैसे कि अभी rock carved idol हो गया, राम का, सीता का, अंजन, देवी, temples का, उसी particular vicinity में, तो ये करनाट का कहना है कि ये दिखाता है कि जो actual हनुमान birthplace है, वो यही होगा, और करनाट का government ने basically यहाँ पर एक pilgrimage center जो है, वो डबलब करने का नेनल या है, औ और in fact मैं आपको एक और interesting चीज़ बताता हूँ, जब आंदर परदेश ने यहाँ पर ये पैनल घटन किया था, टी-टी-डी का, तो उसी की just बाद ही करनाट का tourism department ने, जो पुरा प्लान है इसको डवलब करने का, उसका नेनल ले लिया था, तो इस तरह का पूरा debate आपको द आपको करनाट का में located है, आपको बताना है, इसका right answer आपको पता ही है, मेरे Instagram पर तो मिलेगा ही, वहाँ पर अगर आप नहीं है, कोई बात नहीं, आप इसका right answer Telegram से भी ले सकते हैं, इसके लावा अगर आप MCQs एटन करना चाहते हैं, कई सारे तो आप मेरे stories में जाकर Insta प करिए, ताकि आपको maximum discount में ले, I hope की वीडियो आपको पसंद आए होगा, मिलता है आप से next time, till then, thank you very much, see you soon.